मेरा नाम मानिक बजाज है मैं जस्ट वेक पैटिस्ट्री बेकरी कहा ओलर हूँ और हर साल की तरह इस साल फिर हमें चॉकलेट से गनेज जी की मूर्ती बनाने का मौका मिला है और हम पिछले कई सालों से ये प्रयोग कर रहे हैं Environment Conservation Eco Friendly रखते हुए हमने एक ये ट्राई किया था और हर साल की तरह इस साल भी हम बहुत ही सुन्दर डाक और वाइट चॉकलेट से गनेज जी की मूर्ती बना पाए हैं पिछली बार हमारे एफर्ट्स को बहुत अच्छा सबने डेकर गनाईज किया और प्रदार मंतिशिन रेंद मोधी जी ने भी मन की बात में हमारे चॉकलेट गनेज जी का जिक्र किया और इसकी फोटो भी दिखाई तो उस सबसे प्रोटसाहित होके इस बार हमने और भी विशाल और बहुत ही सुन्दर गनेज जी बनाए हैं चोटे साइस में भी और बड़े साइस में भी कोविड के हिसाब से लोग ज़्यादा गैधरिन नी कर पा रहे तो चोटे साइस के भी गनपती जी बना पाएं और इसका प्रसाद बनाके गरीबों में और ज़ुरत्मंदों में बाट भी सकते हैं इसको हमने लोगों की रिक्वेस्ट पे कई ओर्ड़ जिसके हमने बनाएं भी हैं और हम خुद भी अपने घर में और अपनी उस दुकान पे एक हफते के लिए इनको विसर्जित इनको गर्म दूद में इसका विसर्जन भी किया जाएगा सब्सक्राइब करें जाएगा वो एको फ्रेंटली बना रहे थे असी हमेशा इस तरह बना दे रहांगे जो असी रहे ते सारी टेबल कर रहे खानाले कलर है जी चौकलट है कि है वासी वेल्जम चौकलट यूज़ कर देने ते अब गनेश जी तुसी देख रहे जी मैं उन इस रहके ही गनेश जी दा उस समनान ते एको फ्रेंटली होए ते और भी अच्छा है